नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है competition community के इस FTR series में छत्तीसगढ़ से संबंधित क्वेश्चन आंसर सेशन में। मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और आज हम स्टार्ट करेंगे छत्तीसगढ़ के आधुनिक इतिहास को। ठीक, छत्तीसगढ़ के आधुनिक इतिहास को मैं ये कोशिश करूंगा कि टॉपिक वाइज आपको लेके जाया जाए, ईयर वाइज हिसाब से। और आज हम 1856 से लगभग लगभग 1905 तक की जर्नी तय करते हैं और इसके बाद 1905 से 1915 और 1920, इस तरह से 5 से 6 वीडियो में सारे क्वेश्चन आंसर हम ख़त्म करेंगे। ठीक, तो सबसे पहले आज हम देखेंगे 1856 के बारे में। तो चलिए, इसमें पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पहला, सोना खान जमींदारी की स्थापना सैन्य सेवाओं के बदले प्राप्त भूभाग से हुई थी। दूसरा, सन 1819 में सोना खान के तत्कालीन जमींदार राम राय ने ब्रिटिश प्रशासन के खिलाफ बगावत कर दिया था। 27 अगस्त 1857 को रात में वीर नारायण सिंह बंदीगिरी से भागने में सफल हो गए थे और वीर नारायण सिंह पर एट्रोसियस एक्ट 1857 के अधीन उनके विरुद्ध राजद्रोह एवं विद्रोह का आरोप लगाया गया था। अब बात यह है, इनमें से कौन सा कथन असत्य है, इसको पहचानना है। इसको आप लोग ध्यान रखें। इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। चलिए आइए देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा। तो आप सभी ध्यान रखेंगे कि ये जो कहानी थी इसकी शुरुआत होती है कलचुरियों से। अगर मैं बात करूं कलचुरी साम्राज्य की, तो कलचुरी साम्राज्य का विस्तार इस मध्य छत्तीसगढ़ में, यानी आज वर्तमान में जो दुर्ग हो गया, बिलासपुर हो गया एवं रायपुर, ये जो तीन संभाग के जो क्षेत्र थे, यहाँ पे कलचुरियों ने अपनी सत्ता 700 से 750 सालों तक कंप्लीट की, यानी निभाई। और यहाँ पर उनकी सहायता छोटे छोटे जमींदारों ने दी, याद करिएगा। और ये भी ध्यान रखेंगे कि कलचुरियों के समय ही इस क्षेत्र में जमींदारों की उत्पत्ति हमें देखने को मिलती है। और इसी क्रम में 1490 की बात है, ठीक, 1490 की बात है, बिंझवार जाति के, 1490 की बात है, बिंझवार जाति के बिसई ठाकुर, ठीक है, बिसई ठाकुर नामक व्यक्ति ने इन कलचुरियों को सैन्य सहायता प्रदान की थी। कलचुरी नरेश जो बाहर से आए होते हैं, वो इस बिसई ठाकुर के द्वारा जो सैनिक सहायता प्रदान की गई उसके उपलक्ष्य में उपहार स्वरूप इन बिसई ठाकुर बिंझवार को, किसको, बिसई ठाकुर बिंझवार को 1490 में सैनिक सहायता के बदले सोना खान वाला क्षेत्र इन्हें दे दिया। अर्थात उस क्षेत्र से किसी भी प्रकार का टैक्स या टकोली नहीं लिया जाता था, यानी कि इस क्षेत्र के जमींदार के रूप में उद्भव बिसई ठाकुर बिंझवार के समय से हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट डेट आप याद रखेंगे 1818 का। आपको पता है 1818 एक ऐसा काल होता है जब छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र पे छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में ब्रिटिशर्स का अप्रत्यक्ष शासन की शुरुआत होती है। और इसी समय थर्ड आंग्ल मराठा वार पे, थर्ड आंग्ल मराठा वॉर जो होता है या तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है, जिसमें ब्रिटिशर्स यानी कि अंग्रेजों की विजय होती है। और इसी दौरान ये वाला क्षेत्र अंग्रेजों के नियंत्रण में आ जाता है। और यह क्षेत्र नियंत्रण में आने के साथ ही साथ सोना खान, याद रखेंगे सोना खान वाला क्षेत्र भी अंग्रेजों के नियंत्रण में आता है। तब 1819 में, ध्यान रखेंगे 1819 में यहाँ पर राम राय ने, याद रखेंगे राम राय कौन, ये बिसई ठाकुर बिंझवार के ही आगे वंशज में राम राय आते हैं। और राम राय कौन, यह है आपकी वीर नारायण सिंह के पिताजी। तो राम राय ने 1819 में अंग्रेजों के खिलाफ एक विद्रोह किया। 1819 में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया और विद्रोह के दौरान यहाँ पर रेजिडेंट, याद रखेंगे नागपुर के रेजिडेंट मैक्सन ने, ठीक, नागपुर के रेजिडेंट मैक्सन ने राम राय के द्वारा जो विद्रोह किया गया उसे कुचल दिया। और मैक्सन और राम राय अर्थात सोना खान क्षेत्र और ब्रिटिश गवर्नमेंट के मध्य कुछ शर्तों पर यहाँ पर हस्ताक्षर होते हैं। तो याद रखेंगे मैक्सन ने राम राय की सेना को कुचला, अर्थात राम राय को हराने वाला व्यक्ति Maxon, resident of the Nagpur, ये भी ध्यान रखें। अब 1819 के बाद चीज़ें चलती हैं जिन शर्तों पर इन दोनों के मध्य हस्ताक्षर हुए थे, और राम राय की मृत्यु हो जाती है 1830 में। जब 1830 में इनकी मृत्यु हो जाती है तब इस क्षेत्र पे इनके पुत्र वीर नारायण सिंह जमींदार के रूप में नियुक्त होते हैं 35 वर्ष की आयु पे। और ये भी ध्यान रखेंगे सोना खान जमींदारी एक महत्वपूर्ण जमींदारी थी और यहाँ पर जो राजा नेतृत्व करते थे या जो भी जमींदार यहाँ पर शासन करते थे उनकी आज्ञा, ठीक, उनके नेतृत्व को इस महानदी घाटी पे रहने वाले, महानदी घाटी पर स्थित बहुत से जमींदार उनकी आज्ञा को मानते थे। ठीक, तो एक तरीके से वीर नारायण सिंह इस क्षेत्र के बहुत ही प्रबुद्ध एवं फेमस या प्रसिद्ध जमींदार के रूप में स्थापित हो चुके थे। अब नेक्स्ट बात चलती है हमारी 1856 की, ध्यान रखेंगे 1856 की। इस समय इस महानदी घाटी वाले क्षेत्र में काफ़ी अकाल की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। 1856 के आसपास इस क्षेत्र में अकाल की स्थिति हमें देखने को मिलती है। तब गरीबों के नेता, अपने प्रजाओं के नेता जो वीर नारायण सिंह होते हैं, याद रखेंगे वीर नारायण सिंह ने उनके लिए अनाज की व्यवस्था करने का सोचा और उन्होंने इस अनाज की व्यवस्था के लिए उन्होंने पत्र लिखा किसे, रायपुर में स्थित अंग्रेज अधिकारी हो गए, बट उनकी तरफ से किसी भी प्रकार की सूचना न मिलने पर इसने आग्रह किया आग्रह किया कसडोल के व्यापारी, किसके? कसडोल के व्यापारी माखन साव से। याद रखेंगे पूरा नाम इस व्यापारी का नाम क्या है? माखन साव। ध्यान रखेंगे माखन साव। अच्छा, कई जगह ये कसडोल आपको मिलेगा, कई रिसोर्सेस में आपको करौद भी मिलेगा और कई रिसोर्स में आपको खरौद भी मिलेगा। तो आज वर्तमान में जो तथाकथित बुक्स हैं उसमें कसडोल के व्यापारी लिखाता है, एग्जाम में भी यही पूछता है, तो ध्यान रखेंगे आप। तो कसडोल के व्यापारी माखन साव के गोदाम पे इन्होंने प्रत्यक्ष रूप से क्या कर दिया? लूट लिया वो अनाज जिसको माखन लाल साव या माखन साव ने जमाखोरी के माध्यम से एकत्र किया था। कायदे से देखा जाए तो वीर नारायण सिंह ने सरकार के विरुद्ध या सरकार के नियम के विरुद्ध तो कार्य किया ही था, लेकिन इन्होंने प्रजा की भलाई के लिए तत्कालीन समय को देखते हुए यह कार्य किया था। और इसके पश्चात 27 अगस्त, ध्यान रखेंगे 27 अगस्त 1856 को, कब? 27 अगस्त 1856 को वीर नारायण सिंह ने इस गोदाम को लूटने की सूचना उन्होंने डिप्टी कमिश्नर इलियट को दे दी। ठीक, डिप्टी कमिश्नर इलियट को उन्होंने खुद वो सूचना दी और ये भी उसमें बोला कि मैं इस तरह की क्षतिपूर्ति को पूरी कर दूंगा, लेकिन अभी वर्तमान में इन अनाज की जो ज़रूरत है अभी प्रजाओं को है, क्योंकि इस क्षेत्र में अकाल की स्थिति पैदा हो चुकी है। तो ये डेट याद रखें, 27 अगस्त 1856 का लेटर होता है, एक पत्र होता है जो कि इलियट को लिखा गया, किसके द्वारा? वीर नारायण सिंह के द्वारा। ठीक, अब 27 अगस्त 1856 को ये लेटर लिखा गया और उसी समय माखन साव ने भी ब्रिटिश अधिकारियों को वह पत्र लिखा और पत्र लिखने के पश्चात ध्यान रखेंगे इलियट ने तुरंत एक्शन लेते हुए तुरंत प्रतिक्रिया जाहिर की और प्रतिक्रिया जाहिर करने के बाद इन्होंने इनके खिलाफ गिरफ्तारी वारंट निकाल दिया। कौन सा वारंट निकाल दिया? गिरफ्तारी वारंट निकाल दिया। गिरफ्तारी वारंट निकालने के पश्चात इन्हें 24 अक्टूबर, कब? 24 अक्टूबर 1856 को इन्हें गिरफ्तार करके रायपुर जेल में डाल दिया गया। यानी वीर नारायण सिंह पे वारंट निकलता है 27 अगस्त 1856 के बाद। और स्मिथ, याद रखेंगे गिरफ्तारी करने के लिए यहाँ पर स्मिथ, लेफ्टिनेंट स्मिथ और नेपियर, इनके सहयोगी होते हैं नेपियर, ठीक, स्मिथ और उनके सहयोगी नेपियर, अभी आगे क्वेश्चन बनेगा, तो स्मिथ और नेपियर ने मिलके वीर नारायण सिंह को गिरफ्तार किया। कब? 24 अक्टूबर 1856, यानी कि पहली गिरफ्तारी इनकी हो गई 24 अक्टूबर 1856 को। अभी इवेंट 1856 का चल रहा है, याद रखेंगे अभी 1857 की क्रांति नहीं हुई है। ठीक, चलिए अब देखते हैं, हमने यहाँ पे दो डेट याद रखेंगे, एक तो 1856 के रिस्पेक्ट में और दूसरा 1857 के रिस्पेक्ट। तो यहाँ पे याद रखेंगे 27 अगस्त, 27 अगस्त के बाद 24 अक्टूबर 1856 एंड 1857 में आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर कुछ डेट्स हैं। ठीक, तो यहाँ पर आपको याद रखना है 27 अगस्त 1857, ठीक, 20 नवंबर 1857 करेक्ट। Then आपको याद रखना है 30 नवंबर 1857, फिर याद रखना है 2 दिसंबर 1857, 3 दिसंबर 1857, 5 दिसंबर 1857 और फिर एक याद रखना है 10 दिसंबर 1857। आइए आप देखते हैं यहाँ पे, तो ध्यान रखेंगे 27 अगस्त 1857 को, 27 अगस्त 1857 को 8 महीने तक जो वीर नारायण सिंह जेल में थे, रायपुर के जेल में, वो यहाँ पर तीसरे रेजिमेंट, ठीक, तीसरे रेजिमेंट के सैनिकों की सहायता से यहाँ जेल से भाग जाते हैं और भाग जाने के पश्चात वह सोना खान के क्षेत्र पे जाकर और भी सैनिकों की व्यवस्था करते हैं ताकि वो अंग्रेजों के सोना खान क्षेत्र में प्रवेश करने के दौरान गुरिल्ला युद्ध के माध्यम से उनको पराजित कर सके। ठीक, और इनके भागने की खबर जब इलियट को मिलती है तब उन्होंने स्मिथ एवं नेपियर को उन्हें भेजा, किस लिए? उन्हें पकड़ने के लिए। तब स्मिथ और नेपियर रायपुर से, कहाँ से? रायपुर से सोना खान रवाना होते हैं 20 नवंबर 1857 को। 20 नवंबर 1857 को जब ये रवाना होते हैं तो उसके आसपास के जो जमींदार थे उनसे इन्होंने सहयोग भी मांगा। ठीक, उन्होंने सहयोग भी मांगा और इस सहयोग में उन्होंने जो मांगा तो इन्हें जो सहयोग, पूर्ण सहयोग मिला वो कटंगी, ध्यान रखेंगे कटंगी, भटगांव एवं बिलाईगढ़। ठीक, कटंगी, भटगांव एवं बिलाईगढ़ के बहुत से जमींदारों ने इनको, कटंगी, भटगांव एवं बिलाईगढ़ के जमींदारों ने नेपियर और स्मिथ को सपोर्ट दिया। उस पे के बाद बहुत सारी स्टोरी है कि 23 को उन्होंने यहाँ पहुंचा, 24 को यहाँ पहुंचा, 26 को एक घुड़सवार वीर नारायण सिंह के घुड़सवार की गिरफ्तारी होती है। इस तरह सारी कहानी है। तो नेक्स्ट डेट आप याद रखेंगे 30 नवंबर 1857 को। 30 नवंबर 1857 को जो नेपियर और स्मिथ थे ये देवरी जमींदारी पहुंचते हैं और देवरी जमींदारी पहुंचने के पश्चात याद रखेंगे सोना खान जमींदारी और देवरी जमींदारी दोनों के मध्य पारिवारिक संबंध थे। तो इस देवरी जमींदारी पहुंचने के पश्चात ये यहाँ के राजा महाराज साय, ठीक, जो रिश्ते में, जो संबंध में किसके, वीर नारायण सिंह के क्या लगते थे, काका लगते थे, उनसे इन्होंने पूछताछ की और इन दोनों के मध्य यानी कि महाराज साय का परिवार और वीर नारायण सिंह के परिवार के मध्य पारिवारिक कटुता थी, कॉन्फ्लिक्शन चल रहे थे, जिसके कारण महाराज साय ने किसकी सहायता की, स्मिथ एवं नेपियर यानी कि ब्रिटिश हुकूमत की इन्होंने सहायता की। और ब्रिटिश हुकूमत की सहायता करने के पश्चात इन्होंने इनको देवरी से आगे यानी सोना खान तक के रास्ते में मार्गदर्शन दिया, यानी उन्हें रास्ता दिखाया। और 2 दिसंबर 1857 को, कब? 2 दिसंबर 1857 को ये डेट है, यहाँ पर काफ़ी युद्ध होता है, सारी चीज़ें होती हैं। तो 2 दिसंबर 1857 को वीर नारायण नारायण सिंह ने आत्मसमर्पण कर दिया। आत्मसमर्पण करने के पश्चात स्मिथ और नेपियर ने 3 दिसंबर 1857 को वीर नारायण सिंह जी को रायपुर लेके आते और इलियट के समक्ष प्रस्तुत करते हैं और इलियट के द्वारा 5 दिसंबर 1857 को, कब? 5 दिसंबर 1857 को इन्हें एट्रोसियस एक्ट के तहत राजद्रोह के मामले में, एट्रोसियस एक्ट के तहत राजद्रोह के मामले में फांसी की सजा सुनाई जाती है। तब 10 दिसंबर 1857 को रायपुर की एक मुख्य चौक पर इन्हें क्या कर दी जाती है, इन्हें फांसी दे दी जाती है। इसलिए छत्तीसगढ़ के प्रथम शहीद के रूप में शहीद वीर नारायण सिंह जी का नाम विख्यात और प्रसिद्ध हो जाता है। तो आइए हम देखते हैं क्वेश्चन में। पहला, सोनाखान जमींदारी की स्थापना बिल्कुल सत्य है। सन 1819 में सोनाखान के तत्कालिक जमींदार राम राय ने ब्रिटिश हुकूमत प्रशासन के खिलाफ वो की थी, बिल्कुल सही है। 27 अगस्त 1800 बंदीगिरी से भाग गए, बताया मैंने, ये भी सही है। वीर नारायण सिंह पर एट्रोसियस एक्ट 1800 विरुद्ध राजद्रोह एवं विद्रोह का आरोप लगाया गया। तो उपरोक्त जो भी यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं उनके माध्यम से अगर देखा जाए तो आंसर डी सत्य होगा। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ हम रुख करते हैं। शहीद वीर नारायण सिंह को किसने गिरफ्तार किया था? तो क्या होना चाहिए इसका आंसर इनमें से कैप्टन स्मिथ। यहाँ पर मैंने लिखा है कैप्टन स्मिथ और नेपियर उनके साथ दोनों बार जाते हैं, तो ध्यान रखेंगे पहले बार कैप्टन स्मिथ एंड दूसरे बार कैप्टन स्मिथ के साथ नेपियर। तो इसका आंसर होगा प्रश्न क्रमांक 2 का ए, कैप्टन स्मिथ। फिर आते हैं प्रश्न क्रमांक 3, 1857 की क्रांति के समय रायपुर के डिप्टी कमिश्नर कौन थे? तो ध्यान रखेंगे 1857 की क्रांति अर्थात टाइम उस समय सोना खान विद्रोह का चल रहा है। इस समय जो रायपुर के डिप्टी कमिश्नर थे वो कौन थे? Charles C Elliot. यही जो इलियट थे आगे जाकर 1861 में सेंट्रल प्रोविंस यानी कि मध्य प्रांत के स्थापना में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाएंगे। ठीक, तो कैप्टन इलियट याद रखें। अब आता है प्रश्न क्रमांक 4। ठीक, प्रश्न क्रमांक 4 क्या है, पढ़िए। हनुमान सिंह के विद्रोह के संबंध में सत्य कथन है। वीर नारायण की शहादत ने ब्रिटिश शासन में कार्य कर रहे सैनिक हनुमान सिंह में विद्रोह का भाव जगा दिया। ठीक, हनुमान सिंह तृतीय रेगुलर रेजिमेंट में मैगजीन लश्कर के पद पर नियुक्त थे, बिल्कुल सही। 18 जनवरी 1858 को रात्रि 7:30 बजे इन्होंने अपनी दो सैनिकों के साथ मेजर सिडवेल की हत्या कर दी। ठीक, 20 जनवरी 1858 को यानी 1858 को डेप्यूटी कमिश्नर इलियट के बंगले में घुसने का प्रयास किया गया था। इसका आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। तो चलिए आइए समझते हैं हनुमान सिंह विद्रोह के बारे में। तो दोस्तों याद रखेंगे कि वीर नारायण वीर नारायण सिंह की शहादत ने हनुमान सिंह, जो कि ब्रिटिश शासन में तीसरे रेजिमेंट पे, किस पे, तीसरे रेजिमेंट पे मैगजीन लश्कर के रूप में यह नियुक्त थे, वीर नारायण सिंह, नर केसरी वीर नारायण सिंह के बलिदान, नेतृत्व और उनके शहादत ने इसे उत्साहित किया कि यह ब्रिटिश हुकूमत को हिला के रख दे। और इसी क्रम में ही 18 जनवरी 1858 को 7:30 बजे, ध्यान रखेंगे 18 जनवरी 1858 7:30 बजे मैगजीन लश्कर हनुमान सिंह ने मेजर सिडवेल के शिविर में जाके उनकी हत्या कर दी अपने दो सैनिकों के साथ। ध्यान रखेंगे, अपने दो सैनिकों के साथ मिलकर इन्होंने हत्या कर दी। रीजन ये था कि उस शिविर में मेजर सिडवेल जो है वह दूसरे दिन यानी 19 जनवरी 1858 को जो परेड होने वाला था, उस समय जो परेड होने वाले थे, जो सैनिकों के परेड होने वाले होते हैं, उसके बारे में उन्होंने वो क्या कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे बाकी अन्य सैनिक अधिकारियों के द्वारा। तब उसी समय 18 जनवरी 1858 को 7:30 बजे ये अपने दो सैनिकों के साथ जाकर उनकी क्या कर देते हैं, हत्या कर देते हैं। और जब वो हत्या करके बाहर निकलते हैं तो ये खबर सारी छावनी में फैल जाती है और इनके साथ अन्य 17 सैनिक इनके साथ हो जाते हैं और उनके द्वारा भी किसी प्रकार से प्रतिक्रिया नहीं की जाती। याद रखेंगे, इन 17 सैनिकों पर फिर मुकदमा चलाया जाता है, मतलब ये भी संदेह के घेरे में आ जाते हैं। नेक्स्ट डेट आता है आपका 20 जनवरी 1858। तो ध्यान रखेंगे 20 जनवरी 1858 को आपको ये ध्यान रखना है कि मिस्टर इलियट, उस समय डिप्टी कमिश्नर कौन थे, मिस्टर इलियट के बंगले में रात्रि काल में यहाँ पर घुसने का प्रयास किया था। किसने घुसने का प्रयास किया था? वह किया था हनुमान सिंह अपने कुछ साथियों के द्वारा। लेकिन वहां पे कुछ ब्रिटिश सैनिक, ब्रिटिश हुकूमत के कुछ सैनिक वहां पर पहरेदारी कर रहे थे, जिनके कारण उनका यह कार्य भी क्या हो गया, असफल हो गया और ये इलियट के बंगले पर नहीं घुस सके। और ये भी ध्यान रखेंगे उस समय अन्य 6 बहुत ही महत्वपूर्ण इस रायपुर रीजन के, यानी कि मध्य, यानी कि इस दक्षिण कौशल के जो ब्रिटिश हुकूमत के अन्य महत्वपूर्ण अधिकारी भी इलियट के बंगले पर ही विराम कर रहे थे। इनकी योजना थी कि एक बार में ही सारे ब्रिटिश अधिकारियों का क्या कर दिया जाए, खात्मा कर दिया जाए। इसी इंसिडेंट पर कई इतिहासकारों ने अपना वक्तव्य भी दिया है। अभी आने वाले एक नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं इसकी बात करूंगा। ठीक, ये हुआ। उसके बाद नेक्स्ट ध्यान रखेंगे 22 जनवरी 1858, यानी आपको 3 डेट्स याद रखनी है यहाँ पे, 18 जनवरी, 20 जनवरी और 22 जनवरी, याद रखें आप लोग। ठीक, तो 22 जनवरी 1858 में क्या होता है, तो ध्यान रखेंगे 20 जनवरी 1858 को जैसे ही इलियट को पता चलता है कि हनुमान सिंह ने उनके बंगले में घुसने का प्रयास किया था, उन्होंने तुरंत आदेश दिया कि जो 17 सैनिक थे उन्हें वो फांसी दे दिया जाए। तो याद रखेंगे फांसी दे दिया गया इन 17 सैनिकों को, कब? 22 जनवरी 1858 को। तो 22 जनवरी 1858 को 17 सैनिकों को फांसी दे दिया जाता है, करेक्ट। अब उसके बाद ध्यान रखेंगे कि हनुमान सिंह जो है वह नहीं पकड़े जाते, यानी कि अगर आप इतिहास के पन्नों पर अगर धीरे धीरे अपनी निगाहों को रखेंगे तो ध्यान रखेंगे कि हनुमान सिंह के जन्म और हनुमान सिंह के मृत्यु दोनों पे ही ऐसे कोई तथ्य उपलब्ध नहीं है, या जो भी तथ्य उपलब्ध हैं वो संदेहास्पद हैं। ठीक, तो हनुमान सिंह को छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे भी कहा जाता है। तो इस तरह से समझ में आया। तो इसका आंसर होगा प्रश्न क्रमांक 4 का उपरोक्त सभी, यानी डी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं प्रश्न क्रमांक 5, डॉक्टर अशोक शुक्ला द्वारा लिखा गया, यदि उसे अपने उद्देश्य में सफलता मिल जाती तो निश्चित रूप से अंग्रेजी हुकूमत के अधिकारियों का रायपुर शहर से सफाया हो जाता। यह कथन किस घटना से संबंधित है? हनुमान सिंह का सिपाही विद्रोह, रायपुर में सैन्य विद्रोह, सी है केवल एक, या डी में लिखा हुआ है उपरोक्त दोनों, यानी कि ए एंड बी। तो इसका आंसर होगा डी। तो ध्यान रखेंगे डॉक्टर अशोक शुक्ला के द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया था, अगर इस 20 जनवरी 1858 को इलियट के बंगले पर अगर हनुमान सिंह के द्वारा किया हुआ प्रयास अगर सफल हो जाता तो उस दिन ब्रिटिश हुकूमत यहाँ से खत्म हो जाती, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। ठीक, तो ध्यान रखेंगे 17 लोगों को फांसी दी गई थी। चलिए उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर ये हनुमान सिंह वाला चैप्टर हो गया, उसके बाद अन्य विद्रोहों के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, सूची बनाइए 1857-58 के विद्रोह को आपको सुमेलित करना इनसे। ठीक, एक तरफ दिया सोना खान विद्रोह, दूसरी तरफ दिया है उदयपुर विद्रोह, और फिर संबलपुर विद्रोह और रायपुर का सिपाही विद्रोह। साथ ही साथ ध्यान रखेंगे सोहागपुर का भी विद्रोह एक होता है। टोटल 5 विद्रोह आपको पढ़ने हैं। ठीक, तो याद रखिएगा इन चीज़ों को। तो चलिए इनमें देखते हैं। सोना खान विद्रोह आप सबको पता है, वीर नारायण सिंह आएंगे। दूसरा उदयपुर विद्रोह, याद रखेंगे उदयपुर विद्रोह जो होता है इसकी शुरुआत, ये उदयपुर वाले रियासत की बात है, इसकी शुरुआत 1852 से होती है और 1859 में ख़त्म होती है। यहाँ उदयपुर रियासत के 3 राजकुमार, जिनका नाम था कल्याण सिंह, दूसरे का नाम था धीरज सिंह और तीसरे का नाम था शिवराज सिंह, तीनों भाई थे और इसका नेतृत्व इस विद्रोह का कल्याण सिंह ने किया। और कल्याण सिंह जो थे उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ उदयपुर रियासत की तरफ से नेतृत्व किया था। तो ध्यान रखेंगे कि रांची जेल से छूटने के पश्चात ये वापस अपने एरिया में आते हैं, यानी उदयपुर रियासत में आते हैं और यहाँ पर राज कर रहे ब्रिटिश हुकूमत को उखाड़ कर फेंक देते हैं। और then उसके पश्चात इस क्षेत्र में पुनः कल्याण सिंह, धीरज सिंह एवं शिवराज सिंह की स्थापना हो जाती है। ठीक, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि रायगढ़ में के जो गोंड राजा होते हैं, रायगढ़ के गोंड राजा देवनाथ सिंह की सहायता से, रायगढ़ के गोंड राजा देवनाथ सिंह की सहायता से ब्रिटिश अधिकारियों ने कल्याण सिंह, धीरज सिंह और शिवराज सिंह के खिलाफ पुनः क्या किया, विद्रोह किया, पुनः उन पर आक्रमण किया और इस आक्रमण में कल्याण सिंह और धीरज सिंह की मृत्यु हो जाती है और शिवराज सिंह को पकड़ लिया जाता है तथा 1859 पे इन पे राजद्रोह का आरोप लगाकर इन्हें काला पानी की सजा दी जाती है। किसकी सजा दी जाती है? काला पानी की सजा देकर इन्हें अंडमान निकोबार भेज दिया जाता है। तो उदयपुर विद्रोह पे ये तीन व्यक्ति के बारे में आपको ध्यान रखना है। ठीक, चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। तो उदयपुर विद्रोह के लिए कल्याण सिंह, संबलपुर विद्रोह के लिए आप सबको पता है सुरेंद्र साय का विद्रोह को संबलपुर विद्रोह देखते हैं, और रायपुर का सिपाही विद्रोह उसे हम हनुमान सिंह का विद्रोह या रायपुर का सिपाही विद्रोह या छत्तीसगढ़ का सैन्य विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। तो इसका आंसर जो होगा वह होगा ए। इन विद्रोहों को एक छत्तीसगढ़ का मैप लीजिए, उन्हें ड्रॉ करिए और याद रखिए। ठीक, चलिए उसके पश्चात नेक्स्ट है प्रश्न क्रमांक 7। प्रश्न क्रमांक 7 बोल रहा है 1889 के बंबई अधिवेशन के बारे में सत्य कथन है। पहला, मध्य प्रांत में बरार से कुल 214 लोगों ने भाग लिया। दूसरा, पहली बार छत्तीसगढ़ से नेताओं ने यहाँ पर हिस्सा लिया, बिल्कुल। छत्तीसगढ़ से CM Thakkar, Pandit Ramdayal Tiwari, Madhavrao Sapre और वामन राव लाखे शामिल हुए। तो ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर 1889 की बात चल रही है, अर्थात कांग्रेस का फॉर्मेशन हो गया। आप सबको पता है कांग्रेस के फॉर्मेशन 1885 में क्या होता है, कांग्रेस का फॉर्मेशन होता है। इसके फॉर्मेशन के पीछे भी बहुत से सिद्धांत हैं, वो आप लोग सेफ्टी वॉल्व का सिद्धांत, तड़ित चालक का सिद्धांत, ये सारी चीज़ें आप इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं। ठीक, और उसके बाद कांग्रेस ने क्या किया कि प्रत्येक वर्ष इन्होंने अपने अधिवेशन किए। तो या तो आप मॉडर्न हिस्ट्री को अधिवेशनों के माध्यम से पढ़ें, या तो आइडियोलॉजी के माध्यम से पढ़ें, या ईयर वाइज उसे ब्रेकआउट करें। ठीक, तो हम यहाँ पर डायरेक्टली पहुँचते हैं 1889 का बम्बई अधिवेशन। ठीक, तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे 1889 में बम्बई अधिवेशन होता है और ये जो अधिवेशन होते थे, जो ईयरली अधिवेशन होते थे वो लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में होते हैं। ये एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे। दूसरा, कोई विशेष अधिवेशन हुआ, अगर किसी प्रकार से किसी चीज़ पे या किसी उद्देश्य पे प्रस्ताव पारित करना है उस मंच पर, तो डेफिनेटली वो अधिवेशन पहले बुला लिया जाता था। तो 1889 में जो बम्बई अधिवेशन हुआ उसमें सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार, ध्यान रखेंगे, सेंट्रल प्रोविंस एवं बरार वाले क्षेत्र से पहली बार 214 लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। और इस जो सेंट्रल प्रोविंस एवं बरार जो है, यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ वाला जो क्षेत्र होगा, छत्तीसगढ़ प्लस उड़ीसा वाला जो बेल्ट होगा, वहाँ से प्रमुख 4 लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी निभाई थी। कई रिसोर्सेस हैं, हर जगह अलग अलग देता है, जो मैंने मैक्सिमम उस रिसोर्स से लिया हुआ है, तो उसके आधार पर यहाँ पर CM Thakkar साहब लिया हुआ था, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था CM Thakkar. उसके बाद वामन राव लाखे, ठीक, फिर आ गया आपका रामदयाल तिवारी जी, ठीक, रामदयाल तिवारी not Ramgopal Tiwari, ध्यान रखेंगे रामदयाल तिवारी रायपुर से हैं और रामगोपाल तिवारी मुंगेली बिलासपुर से हैं। क्लियर। चलिए, तो CM Thakkar, Waman Rao Lakhe, Ramdayal Tiwari और आपके एक और पत्रकारिता के जनक बोल सकते हैं माधवराव सप्रे जी। ठीक, ये जो 4 व्यक्ति थे, इन लोगों ने 1889 पे छत्तीसगढ़ के राजनीति का यहाँ पर जाकर और वापस आकर बीज बोया था। तो याद रखेंगे, इसको याद रखने के लिए कोड बना सकते हैं CVRM। CVR सबको कॉमन लगेगा। तो यहाँ पे CM Thakkar, Waman Rao Lakhe, Ramdayal Tiwari और माधवराव सप्रे। ठीक, तो इस तरह इसका जो आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 7 का, क्वेश्चन नंबर 7 का जो आंसर होगा वह होगा डी, उपरोक्त सभी। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। 1991 के नागपुर अधिवेशन के बारे में सत्य कथन है। तो देखिए यहाँ पर पहले 89 में बंबई अधिवेशन में हमें एक्टिविटी देखा छत्तीसगढ़ की तरफ से, यानी मध्य प्रांत की तरफ से। दूसरा हम एक्टिविटी देख रहे हैं 1891 पे। तो सिर्फ दो याद रखना है, 1889 और 1891 नागपुर अधिवेशन। ठीक, चलिए पहला, छत्तीसगढ़ के CM Thakkar, Pandit Ramdayal Tiwari, Madhavrao Sapre, Wamanrao Lakhe शामिल हुए। ठीक है, चलो नेक्स्ट ऑप्शन में देखते हैं। बद्री प्रसाद साव भी छत्तीसगढ़ में शामिल होने वाले प्रमुख नेताओं में से एक थे। ठीक, तीसरा, सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ के किसान एवं मालगुजारों ने हिस्सा लिया और इस अधिवेशन में नहर कर एवं जंगल कर वापस लेने संबंधी प्रस्ताव पारित किया गया था। क्या होगा आंसर? यहां पर केवल एक नहीं हो सकता, बी में जाएंगे तो 2 और 3 भी नहीं हो सकता, केवल 4 भी नहीं हो सकता। तो इन ऑप्शंस के आधार पर जो स्टेटमेंट दिए हैं उसके आधार पर ऑप्शन डी सही होना चाहिए। ठीक, तो ऑप्शन डी होगा उपरोक्त सभी। तो चलिए आइए इसके बारे में एक्सप्लेनेशन समझते हैं।
तो याद रखेंगे जो 1889 में CM Thakkar, Vaman Rao Lakhe, Ramgopal Tiwari और माधवराव सप्रे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, उनके साथ एक और व्यक्ति को आप ऐड कर लीजिएंगे, बद्री प्रसाद साव जी को। ठीक, बद्री प्रसाद साव जी भी इनके साथ नागपुर अधिवेशन में जाते हैं और नागपुर अधिवेशन में जाने के बाद जो कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन हुआ उसमें इनके द्वारा मध्य प्रांत को लेकर या मध्य प्रांत की स्थानीय समस्याओं को लेकर कुछ प्रस्ताव पारित किए गए थे। इन प्रस्तावों में प्रमुख रूप से नहर कर, याद रखेंगे नहर कर एवं प्लस आपका जंगल कर, जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इन क्षेत्रों पर लगाए जाते थे अधिक पैसे या अधिक टैक्स की उगाही के लिए, यानी कि नहर कर और जंगल कर के खिलाफ यहाँ पर प्रस्ताव पारित किया गया ताकि अपने अपने क्षेत्रों पर वापस जाकर पुनः उनसे संबंधित क्या करेंगे, आंदोलन करेंगे। तो याद रखेंगे इस समय किसी भी प्रकार की जो आंदोलन होती थी वह कांग्रेस के जो अधिवेशन होता था या जो कांग्रेस के जो अधिवेशन होंगे उसमें अगर परमिशन मिला तब वो अपने क्षेत्रों पे जाके उस प्रकार के आंदोलन को अंजाम दे पाएंगे, अदरवाइज उसकी किसी भी प्रकार से स्थिति सही नहीं होगी। ठीक, तो इस आधार पर याद रखेंगे पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा पॉइंट याद रखेंगे सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ के किसान एवं मालगुजारों ने हिस्सा लिया, बिल्कुल सही। इसमें इन नेताओं के नेतृत्व में कुछ किसान एवं मालगुजारों ने भी यहाँ पर जाके पार्टिसिपेट यानी कि हिस्सा लिया था और उन्होंने अपनी समस्याओं के खिलाफ प्रस्ताव भी पारित करवाया था। ठीक, तो इस तरीके से प्रश्न क्रमांक 8 का जो ऑप्शन होगा उपरोक्त सभी। प्रश्न क्रमांक 9 में चलते हैं। प्रश्न क्रमांक 9 जो है 1994 के अकाल के समय मध्य प्रांत के चीफ कमिश्नर वुडवर्थ थे, बिल्कुल सत्य। डिप्टी कमिश्नर के आदेशानुसार रायपुर में 20 जनवरी 1894 को दरबार रखा गया, ठीक है। 17 मार्च 1900 में अकाल निवारण सभा के अंतर्गत इंडियन चैरिटेबल रिलीफ फंड में 6000 एकत्र हुआ और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो आंसर होगा वह होगा फोर्थ, इनमें से कोई नहीं, यानी ये तीनों कथन सत्य हैं। तो ध्यान रखेंगे 1894 में मध्य प्रांत वाले क्षेत्र पे 3 वर्षीय अकाल पड़ता है और इस अकाल के दौरान जो यहाँ के यानी कि मध्य प्रांत के जो चीफ कमिश्नर थे, ध्यान रखेंगे आप, जब प्रोविंसेस का फॉर्मेशन होता है, तो प्रोविंसेस में कई जगह गवर्नर नियुक्त किया गया और कई जगह चीफ कमिश्नर भी नियुक्त किए गए। तो जो सेंट्रल प्रोविंस था वहां पे चीफ, एक्चुअली दोनों के ओहदे सही एक ही होते थे बट नाम अलग होता था, बस आप इतना ध्यान रखें। ठीक, तो याद रखेंगे चीफ कमिश्नर कौन सा, चीफ कमिश्नर जो इस समय थे वह थे वुडवर्ड, और वुडवर्ड ने यहाँ पे अकाल की समस्या को देखते हुए पूरे मध्य प्रांत का क्या किया, उन्होंने दौरा किया। जब वुडवर्ड ने पूरे मध्य प्रांत के दौरा किया तब वो छत्तीसगढ़ में भी आए और छत्तीसगढ़ में आने के पश्चात चीफ कमिश्नर वुडवर्ड ने यहाँ के डिप्टी कमिश्नर इलियट को आदेश दिया कि एक दरबार लगाया जाए और उस दरबार में और उस दरबार में वो यहाँ के कुछ रईस मालगुजार एवं कुछ जमींदारों को भी बुलाया जाए। अर्थात यह जो दरबार होगा रायपुर में वह आपके जमींदार एवं मालगुजारों का ही दरबार होगा, और जिनसे जनता की भलाई के लिए, यानी कि जनता को क्या करने के लिए, अनाज उपलब्ध कराने के लिए, जनता को अकाल से लड़ने के लिए कुछ फंड प्रोवाइड करवाया जाए। किनके थ्रू? उन मालगुजार एवं जमींदारों के थ्रू। ऐसा किसको कहा वुडवर्थ ने? ऐसा कहा इलियट को। तो इलियट ने क्या करवाया, 20 जनवरी 1894 को रायपुर में क्या होता है, दरबार रखा गया। और इसी क्रम में ही आगे फिर से 1899 के समथिंग फिर से ये अकाल पड़ता है। और इस समय याद रखेंगे 17 मार्च 1900 में, 17 मार्च 1900 में एक सभा का आयोजन किया गया और अकाल निवारण सभा के अंतर्गत 6000 रुपए कलेक्शन होता है। ठीक, जब क्वेश्चन बनता है मेंस में तो आता है कि छत्तीसगढ़ में प्रारंभिक राष्ट्रीय चेतना कैसे जागृत हुई, तो वहां पर ये सारे कारण हम लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो इसका आंसर होगा 9 का फोर्थ, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि चारों आंसर जो है, चारों स्टेटमेंट सही है। फिर नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न क्रमांक 10 की तरफ। प्रश्न क्रमांक 10 जो है वह बोलता है कि छत्तीसगढ़ मित्र के बारे में सत्य कथन है। पहला, छत्तीसगढ़ मित्र एक मासिक पत्रिका के रूप में प्रारंभ किया गया। ठीक, सन 1900 में पंडित वामन राव लाखे, राम राव चिंचोलकर द्वारा संयुक्त रूप से संपादन कार्य प्रारंभ किया गया, यानी कि इसमें प्रकाशन की बात नहीं की गई, संपादन की बात की गई। याद रखेंगे, वामन बलीराम लाखे जी इस पत्रिका के प्रकाशक थे और प्रारंभ में छपाई कयूमी प्रेस रायपुर से प्रारंभ हुई। आंसर निकालिए क्या होगा बताइए। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ मित्र के बारे में समझते हैं। छत्तीसगढ़ मित्र, ठीक, छत्तीसगढ़ मित्र एक मासिक हिंदी पत्रिका थी, मासिक हिंदी पत्रिका, करेक्ट। यह एक मासिक हिंदी पत्रिका थी जिसका संपादन संयुक्त रूप से, संपादन मतलब एडिटर्स जो थे, जो संपादक थे, संयुक्त रूप से, याद रखेंगे आप, माधवराव सप्रे एवं रामराव चिंचोलकर, ये दो व्यक्ति एवं इसके जो प्रकाशक थे यानी इसके प्रोपराइटर थे या बोल सकते हैं इसको जो फंडिंग करते थे वह थे वामन बलीराम लाखे जी। ठीक, तो इस तरह से तीन व्यक्तियों का नाम इससे आकर जुड़ता है छत्तीसगढ़ मित्र से। पहला छत्तीसगढ़ मासिक हिंदी, दूसरा संयुक्त संपादन माधवराव सप्रे एवं रामराव चिंचोलकर, प्रकाशक वामन बली राम लाखे के द्वारा। ठीक, तो याद रखेंगे इसका जो प्रकाशन होता था वह होता था पेंड्रा से, और यह जो प्रिंट होती थी यानी इसकी जो छपाई होती थी स्टार्टिंग में कयूमी प्रेस रायपुर से होती थी और बाद में नागपुर के देश सेवक प्रेस से इसकी छपाई होना स्टार्ट हो गई। इसको ध्यान रखेंगे, कयूमी प्रेस रायपुर और बाद में देश सेवक प्रेस, करेक्ट। चलिए उसके बाद इसकी या इसका संचालन जो किया गया 1900 से लेकर 1903 तक किया गया। उसके बाद संसाधन की कमी या इसको छापने के लिए, इसको प्रिंट करने के लिए पैसे की कमी के कारण ही यह पत्रिका या इस पत्रिका को क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया था। तो याद रखेंगे जब भी छत्तीसगढ़ मित्र या पत्रकारिता के बारे में पढ़ेंगे तब आप याद कल की जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तो इसको मैं बहुत अच्छे से और क्लियर करूंगा, बट अभी के लिए ध्यान रखेंगे 1905 के पहले छत्तीसगढ़ मित्र आता है और 1905 के बाद आप देख सकते हैं क्या हिंद केसरी आएगा। ठीक, 1900 से छत्तीसगढ़ मित्र से पत्रकारिता की शुरुआत माधवराव सप्रे करते हैं और 1905 के पश्चात यानी कि हिंद केसरी से इनकी पत्रकारिता का एक हद तक अंत हो जाता है। तो इस तरह से इसको कंपेयर करके पढ़ें तो चीज़ों को अच्छे से समझने में सहायता होगी। एक चीज़, दूसरा चीज़ ध्यान रखेंगे जब नेक्स्ट वीडियोस बनाएंगे हम उसमें ये भी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन करना होगा कि 1905 में हिंद केसरी माधवराव सप्रे की गिरफ्तारी। तो ध्यान रखेंगे माधवराव सप्रे अपना गुरु मानते थे बाल गंगाधर तिलक को। किसको? बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने क्या निकाला? मराठा एवं केसरी नामक पत्रिका इन्होंने प्रकाशित किया। ठीक, माधवराव सप्रे ने क्या किया? माधवराव सप्रे ने बाल गंगाधर तिलक को गुरु मानकर इन्होंने क्या निकाला? इन्होंने निकाला आपका हिंद केसरी। ठीक, क्योंकि 1905 के बाद जब ये बनारस कन्वेंशन में जाएंगे तब उनकी मुलाकात होगी किसकी? माधवराव सप्रे की बाल गंगाधर तिलक से। उनसे फिर ये मोटिवेट होके, प्रोत्साहित होके हिंद केसरी का क्या करते हैं? प्रकाशन करते हैं। और फिर माधवराव सप्रे को अपना गुरु बनाते हैं कौन? माखनलाल चतुर्वेदी। और ये फिर साप्ताहिक पत्रिका कौन सी? कर्मवीर का प्रकाशन करते हैं 1920 में। कहाँ से? जबलपुर से। इस तरह से एक सीक्वेंस बना के चलना होगा कि बाल गंगाधर तिलक के शिष्य माधवराव सप्रे और माधवराव सप्रे के शिष्य आप पे कौन आएंगे? माखनलाल चतुर्वेदी जी। ठीक, प्रश्न क्रमांक 10 का आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। प्रश्न क्रमांक 11, कवि समाज की स्थापना राजिम में किसने की थी? यह एक फैक्चुअल क्वेश्चन, इसे आप याद रखेंगे। सुंदरलाल शर्मा ने राजिम में की थी, लेकिन सहायता किया था इसमें विश्वनाथ प्रसाद दुबे ने, इसको याद रखें आप। ठीक, प्रश्न क्रमांक 12, कांग्रेस के 19वीं सदी के शुरुआती अधिवेशनों में किन राजनेताओं ने प्रमुख रूप से छत्तीसगढ़ भूमि से भाग लिया था? चलिए देखते हैं जो शुरुआती यहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन होते हैं, शुरुआती कांग्रेस के अधिवेशनों की बात यहाँ पर की गई है। तो जिसमें आपको ध्यान रखना होगा 1901, 1902, 1903 और 1904। आप लोग इसका रिप्लाई देंगे कि 1901, 1902, 1903, 1904 में कहाँ कहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूंगा, पूरे फ्लो डायग्राम बनाए, क्योंकि 1901 से लेकर 1908 तक छत्तीसगढ़ के आधुनिक इतिहास को कैसे पढ़ना है ये नेक्स्ट वीडियो में एक दो क्वेश्चन में उसे मैं डील करूंगा। ठीक, फिलहाल यहाँ पर इसका आंसर देखते हैं। याद रखेंगे यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है माधवराव सप्रे, रामराव चिंचलकर, सुंदरलाल शर्मा। नहीं, सुंदरलाल शर्मा की जो एंट्री होती है एक्टिवली ये एंट्री करेंगे 1907 से, याद रखेंगे 1907 1906 के बाद इनकी एंट्री होती है छत्तीसगढ़ के पॉलिटिक्स में। ठीक, बी माधवराव सप्रे, वामनराव लाखे, सुंदरलाल शर्मा, ये भी नहीं। माधवराव सप्रे, रामराव चिंचोला, द्वारिका प्रसाद मिश्र, ये भी नहीं। आंसर होगा डी। सभी ऑप्शन में सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये माधवराव सप्रे, रामराव चिंचोलकर और वामनराव लाखे। लगातार 1 2 3 4 इन चारों अधिवेशनों में इन्होंने छत्तीसगढ़ से संबंधित एवं छत्तीसगढ़ से के साथ ही साथ मध्य प्रांत से संबंधित कुछ स्थानिक मुद्दों पर यहाँ पर चर्चा की और यहाँ पे प्रस्ताव पारित कराया। साथ ही साथ इस क्षेत्रों में राजनीति जागृति पर भी इन्होंने क्या किया, काम किया, यानी राष्ट्रीय चेतना को भी इन्होंने क्या किया, आगे बढ़ाया। तो प्रश्न क्रमांक 12 का जो आंसर होगा वह होगा आपका डी, करेक्ट। चलिए इसके पश्चात हम देखेंगे 1905। 1905 से संबंधित जो क्वेश्चन होगा वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। 1905 यानी कि बंगाल विभाजन, आखिर बंगाल विभाजन कर्जन ने क्यों किया और उसका इंपैक्ट हमारे यहाँ कैसे होता है। बनारस अधिवेशन कब होती है, बनारस अधिवेशन के बाद हम क्या देखेंगे 1906 का अधिवेशन, 1906 का कलकत्ता अधिवेशन के बाद हम देखेंगे 1907 के सूरत अधिवेशन, 1907 के सूरत अधिवेशन के बाद 1908 को माधवराव सप्रे की गिरफ्तारी, ये सारा कुछ देखते हुए फिर हम देखेंगे 1909 से 1915 तक राजनीति में निष्क्रियता का काल यानी कि पॉलिटिकल इनएक्टिविटी का टाइम आएगा, और फिर 1916 से होम रूल आंदोलन। तो इस तरह से हम कुछ क्वेश्चंस करते जाएंगे आगे और चीज़ें यहाँ पर फिनिश हो जाएंगी। आशा करता हूँ कि आप लोगों को इससे काफ़ी सहायता मिली होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।